हाँ जी, गुड मॉर्निंग एवरीवन, सबको आवाज आ रही है? हाँ जी, गुड मॉर्निंग एवरीवन, क्या सबको आवाज आ रही है? एक बार प्लीज बता दीजिए। हाँ जी, गुड मॉर्निंग एवरीवन, क्या सबको आवाज आ रही है क्लियर? एक बार प्लीज चैट बॉक्स में बता दीजिए, फिर हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। हाँ जी, good morning to everyone, good morning, good morning. अच्छा, सबसे पहले आपसे सॉरी, डिले हो गया थोड़ा सा, बिकॉज इंटरनेट का थोड़ा इशू आ रहा था। मैं काफी देर से ट्राई कर रहा था, सुबह आठ बजे से ट्राई कर रहा हूँ, चल ही नहीं रहा है, चल ही नहीं रहा है, चल ही नहीं रहा है, समझ ही नहीं आ रहा था क्या हो रहा है। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब सब कुछ ठीक हो चुका है, तो हम अब अपना लेक्चर सीरीज को कंटिन्यू करते हैं। तो कल रात को हमने अपना साढ़े नौ बजे जो लेक्चर किया था वो बैंकिंग के ऊपर किया था और हमने बहुत सारे एमसीक्यूज देखे थे। तो आज जो हमारा प्राइम फोकस रहेगा वो आरबीआई के कुछ टॉपिक्स पे रहेगा, जैसे रिवर्स रेपो रेट हो गया क्या होता है, कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है, ठीक है, फिर आरबीआई के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं और आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी। ठीक है, हाँ जी, समझे? तो हम ये सारा कुछ आज डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है जी, चलो तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो क्या है? Which of the following is the function of RBI? हाँ जी, इनमें से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा फंक्शन है आरबीआई का? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का कौन सा फंक्शन है? Bankers to the government and banks, issuer of currency, supervisor of financial institutions according to banking regulation act 1949। हाँ जी, आंसर बताइए फटाफट। देखो अब जो आरबीआई है ना वो गवर्नमेंट का बैंक भी है। गवर्नमेंट का बैंक कैसे? जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि भाई जैसे हम लोगों के जो अकाउंट है, जो हम लोग के खाते हैं, वो कहाँ पर खुलते हैं? वो खुलते हैं हमारे नॉर्मल बैंक्स में। जैसे एसबीआई में हमारा खाता होगा, एचडीएफसी बैंक में हमारा खाता होगा, या फिर मान लीजिए कोटक बैंक में हमारा खाता होगा। वैसे ही जो गवर्नमेंट के खाते होते हैं वो कहाँ पर होते हैं? आरबीआई में होते हैं। ठीक है जी, गवर्नमेंट के जो खाते होते हैं वो कहाँ पर होते हैं? आरबीआई में होते हैं। ठीक, और बैंक्स, जो बैंक्स हैं जैसे एसबीआई हो गया, एचडीएफसी हो गया, आपका कोटक महिंद्रा बैंक हो गया, इन सब के खाते भी कहाँ पर होते हैं? आपके आरबीआई में ही होते हैं। तो इसलिए आरबीआई का एक फंक्शन है बैंकर्स टू द गवर्नमेंट, की मतलब गवर्नमेंट का भी वो बैंक है और बैंक्स का भी बैंक है। ठीक है, तो जब भी गवर्नमेंट या फिर बैंक्स को पैसों की जरूरत पड़ती है तो वो किसका दरवाजा खटखटाते हैं भाई? आरबीआई का दरवाजा खटखटाते हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरा फ़ंक्शन है इसका इश्यूअर ऑफ़ करेंसी। जैसा कि हमने कल रात को देखा था, आपको याद होगा, आरबीआई की एक सब्सिडरी है जो नोट छापने का काम करती है है ना? नोट छापने का काम करती है। कॉइन्स और वन रुपीज़ नोट के अलावा सारे के सारे जितनी भी जितनी भी नोट्स हैं, जितनी भी करेंसी है, वो कौन छापता है? आरबीआई के अंडर जो सब्सिडरी है वो छापती है, ठीक है? उसके बाद तीसरा भी हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि आरबीआई बैंक्स का सुपरविजन करती है थ्रू बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 है ना? ये भी हमने रात को पढ़ा था। अच्छा अब ये बात एक और बात आपने याद रखनी है यहाँ पर कि जो बोर्ड है ना, एक ना सुपरविजन के लिए एक बोर्ड बनाया हुआ है आरबीआई ने, उसको बोलते हैं हम सुपरविजन बोर्ड, ठीक है? सुपरविजन बोर्ड बनाया हुआ है आरबीआई ने बैंक को सुपरवाइज करने के लिए, ठीक है? बैंकिंग सुपरवाइज बोर्ड, ठीक है? तो आंसर इसका क्या होगा फटाफट बताओ, ऑल ऑफ़ द अबव, ठीक है? ऑल ऑफ़ द अबव इसका आंसर हो जाएगा, ठीक? अब देखो यहाँ पर मैं एक एक करके आपको सारे के सारे फ़ंक्शन बताता हूँ आरबीआई का, ठीक है? देखो इंडिया में जितने भी बैंक्स काम कर रहे हैं, जितने भी बैंक्स काम कर रहे हैं जो आरबीआई के अंडर काम कर रहे हैं, उनको सबको लाइसेंसिंग कौन देता है? आरबीआई देता है। पहला फ़ंक्शन ये हो गया। जैसे आप सबको पता है, बिना लाइसेंस के क्या आप गाड़ी चला सकते हो इंडिया में? हाँ जी, क्या आप बिना लाइसेंस के गाड़ी चला सकते हो इंडिया में? अगर आप 18 साल से ऊपर हो तो नहीं चला सकते, है ना? लाइसेंस ही तब मिलता है जब 18 से ऊपर होते हो आप। तो बिना लाइसेंसिंग के भी कोई भी कोई भी बैंक जो है काम अपना इंडिया में नहीं कर सकता। उसके बाद दूसरा फ़ंक्शन क्या है? It regulates the financial system and the institutions, ठीक है? यो, ये जो आरबीआई है वो पूरे फाइनेंशियल सिस्टम को रेगुलेट करता है, रेगुलेटरी बॉडी है, ठीक है जी। उसके बाद मॉनेटरी पॉलिसी भी बताता है। आपको पता है आरबीआई की एक कमेटी है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, ठीक है? तो वो हर दो महीने में पॉलिसीज़ लेकर आती है इकोनॉमी के अकॉर्डिंग, ठीक है? अब इसका जो मेन पर्पस है वो है ग्रोथ एंड स्टेबिलिटी लाना। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का मेन पर्पस क्या है? इकोनॉमी में ग्रोथ लेकर आना और स्टेबिलिटी लेकर आना, ठीक है? अब इसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे, डोंट वरी, ठीक है? उसके बाद supervision and regulator of payment settlement system. आपको पता है जब आप किसी को पेमेंट करते हो एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में, ठीक है, तो वो पेमेंट सेटलमेंट हो गया कि आपने पेमेंट की और उसके पास पहुँच गई, ठीक है, that is known as payment settlement, ठीक है। तो उसको भी सुपर <coughs> सुपरवाइज करता है और रेगुलेट करता है, ठीक है। उसके बाद consumer protection and debt manager, कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, और डेट को मैनेज करता है। जो भी लोन्स वगैरह है, जितने भी लोन्स वगैरह देने लेने हैं, उसको भी क्या करता है? मैनेज करता है। ठीक है? Banker to the government and banks, ये तो हमने पॉइंट ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि जो आरबीआई है वो किसका बैंक है? गवर्नमेंट का भी बैंक है और जो बैंक है उनका भी बैंक है। उसके बाद डेवलपमेंट रोल, ठीक है, जैसे आपने देखा होगा क्रिकेटर्स की एड आती है कि जानकार रहिए सतर्क बनिए। जैसे आरबीआई में जो भी अगर मान लो कोई भी बैंक आपके साथ कोई गलत काम करता है या फिर आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाता है बैंक में, तो आप जो है आरबीआई के पास कंप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, उसको हम बोलते हैं बैंक ऑम्बड्समैन स्कीम। क्या बोलते हैं? बैंक ऑम्बड्समैन स्कीम। उसके तहत आप बैंक में अगर आपके साथ कोई गलत ट्रांजैक्शन हो गया है, फिर कोई गलत तरीके से आपके अकाउंट से पैसे चुरा लिए गए हैं, तो उसकी जो कंप्लेंट है वो आप बैंक में करेंगे और आरबीआई बोलता है कि बैंक्स को कंप्लेंट सुननी पड़ेगी और सारी की सारी कंप्लेंट्स को रिजॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है जी, क्लियर है? चलो उसके बाद है अगला मेंटेन नेशनल करेंसी रिजर्व्स। अब आपको पता है कि इंडिया में इंपोर्ट एक्सपोर्ट बहुत होता है, है ना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी बहुत होता है, और वैसे भी इंडिया में जो भी पैसे रिजर्व रखने हैं, मान लो कल को इन्फ्लेशन को एडजस्ट करना है, मतलब कम करना है या बढ़ाना है, तो वो कैसे करती है आरबीआई? मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू करती है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के थ्रू करती है। ठीक है, तो वो कैसे कर लेती है कि भाई जो जब इकोनॉमी में मनी का फ्लो बढ़ाना है, ठीक है, तो वो रिजर्व बैंक्स को दे देती है, अपने जो पैसे उसके पास पड़े हैं वो बैंक को देती है और बैंक आगे लोन के थ्रू दे देते हैं। और जब अगर उसको मनी का फ्लो, जो पैसे का फ्लो है इकोनॉमी में, वो कम करना है तो वो रिजर्व को बढ़ा लेती है, मतलब जो पैसे हैं उनको बढ़ा लेती है। ठीक है, उसके बाद इंपोर्ट एक्सपोर्ट में भी फॉरेक्स, जो फॉरेक्स रिजर्व है, फॉरेक्स मतलब क्या आपको पता है, जब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता है आपको जो पेमेंट करनी पड़ती है वो इंटरनेशनल करेंसी में करनी पड़ती है। आपकी आईएनआर वाली करेंसी इंडियन रुपीज नहीं चलता वहाँ पर, आपको इंटरनेशनल करेंसी में पेमेंट करनी पड़ती है। यस और नो? तो उसको भी मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास है? आरबीआई के पास है। उसके बाद इश्यूर ऑफ करेंसी, ये वाला पॉइंट भी हमने देख लिया। ठीक है, एक रुपए का नोट और कॉइन्स, ये कौन इशू करता है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इशू करती है। उसके अलावा जितने भी करेंसी, जितने भी नोट्स हैं वो कौन इशू करेगा? आपका आरबीआई ही इशू करेगा। ठीक है, हाँ जी, ऑम्बड्समैन स्कीम, हाँ जी, ठीक है। उसके बाद पेमेंट सेटलमेंट का तो हमने पढ़ ही लिया। अगर आपको ये एक्ट का ईयर याद हो जाए तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। ठीक है, पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट कब आया था? 2007 में आया था। ठीक है, उसके बाद सुपरविजन ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ये भी हमने पढ़ा हुआ है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के थ्रू करता है ये। ठीक है, और बोर्ड कौन सा बनाया हुआ है? सुपरविजन बोर्ड बनाया हुआ है। ठीक है, ये याद रखना है आपने, आई बात समझ में। उसके बाद regulator of derivative money market instruments, ठीक है, ये पॉइंट अगर आप नहीं भी याद रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेरिवेटिव मार्केट या फिर मनी मार्केट आपके सिलेबस का पार्ट नहीं। ठीक है, मेरे को बताओ क्लियर है ये क्वेश्चन सबको?
हाँ जी, क्या ये क्वेश्चन क्लियर है सबको? फटाफट बताइए। ठीक है, चलो। अब जैसे कि हमने बात की कि जो आरबीआई है वो बैंकर टू द गवर्नमेंट है, ठीक है। कैसे? गवर्नमेंट मिनिमम अपना 100 करोड़ रुपया आरबीआई के पास मेंटेन रखता है हमेशा, ठीक है। उसके बाद कभी भी गवर्नमेंट को पैसे की जरूरत होती है ना, ठीक है, तो गवर्नमेंट आरबीआई के दरवाजा ही खटखटाती कि हमें पैसे चाहिए, ठीक है। और अगर 90 दिन तक, 90 दिन तक, 90 दिन तक अगर पैसा आरबीआई से उधार लिया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, उसको हम क्या बोलते हैं? वेज एंड मीन्स एडवांसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वेज एंड मीन्स एडवांसेस। 90 दिन तक, 90 डेज तक अगर गवर्नमेंट आरबीआई से पैसा उधार ले रही है, उसको हम क्या बोलते हैं? वेज एंड मीन्स एडवांसेस, ठीक है। और ये जो वेज एंड मीन्स एडवांसेस होंगे विदाउट कोलेटरल होंगे, मतलब कुछ भी सामान गिरवी नहीं रखा जाएगा। कोलेटरल मतलब होता है गिरवी रखना, मॉर्गेज करना, ठीक है। उसके बाद है दूसरा कैश मैनेजमेंट बिल्स, ठीक है। अब गवर्नमेंट सिर्फ आरबीआई से बोरो नहीं करती, गवर्नमेंट जो है जो बड़ी-बड़ी कंपनीज है, ठीक है, जैसे रिलायंस हो गया, अंबानी हो गया, अडानी हो गया, इन सबसे भी बोरो कर सकती है, ठीक है। तो अगर कंपनी से बोरो कर रही है तो उसको बोलते हैं हम कैश मैनेजमेंट बिल्स, ठीक है। अब ये कैश मैनेजमेंट बिल्स में आरबीआई का क्या रिलेवेंस है? आप तो बोलोगे सर जो ट्रांजैक्शन हो रहा है वो गवर्नमेंट और कंपनीज के बीच में हो रहा है, बट पैसा कहां पर स्टोर होगा? जो पैसा कंपनी से आएगा वो कहां पर रखा जाएगा? आरबीआई में रखा जाएगा, ठीक है, क्लियर। उसके बाद ट्रेजरी बिल्स क्या होते हैं, टी बिल्स क्या होते हैं? गवर्नमेंट बड़ी कंपनी से, यहां भी बड़ी कंपनी से बोरो कर रही है, बट यहां पर देखो जो कैश मैनेजमेंट बिल्स हैं उसमें जो टेन्योर होता है, जो डेज होते हैं 91 डेज तक होते हैं, बट ट्रेजरी बिल्स में जो डेज होते हैं 91 डेज, 182 डेज या 364, मतलब एक साल तक के होते हैं, 91 से लेकर एक साल तक के, ठीक है। डेट मैनेजमेंट के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ठीक है। तो in case of cash management bills और ट्रेजरी बिल्स डीलिंग कौन करता है, पैसा वगैरह कहां पर आता है? आरबीआई में आता है। और आपने एक टर्म याद रखनी है, जो भी सिक्योरिटीज, जैसे ये ट्रेजरी बिल्स हो गए, कैश मैनेजमेंट बिल्स हो गए, जितनी भी सिक्योरिटीज है जो गवर्नमेंट इशू करती है उसको हम क्या बोलते हैं? गिल्ट एज सिक्योरिटीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गिल्ट एज सिक्योरिटीज, ठीक है, क्लियर है यहां तक? चलो अगला क्वेश्चन है, for regulation of insurance trade in India the government has formed. हाँ जी, इंश्योरेंस ट्रेड के रेगुलेशन के लिए गवर्नमेंट ने क्या बनाया है? RBI, SEBI, आईआरडीएआई या जीआईसी? हाँ जी, RBI is Reserve Bank of India, SEBI is Security Exchange Board of India. जो आपका स्टॉक मार्केट है ना, कैपिटल मार्केट, स्टॉक मार्केट है, उसको रेगुलेट करता है कौन? Security Exchange Board of India. IRDAI Insurance Regulatory Development Authority of India, GIC General Insurance Company. हाँ जी, तो इन चारों में से इंश्योरेंस सेक्टर को या फिर इंश्योरेंस ट्रेड को कौन रेगुलेट करता है? हाँ जी, तो आपने ये बात याद रखनी है, आईआरडीएआई, ठीक है, Insurance Regulatory Development Authority of India regulates the insurance sector in India. ठीक है जी, क्लियर है यहाँ तक? चलो, अब यहाँ पर मैंने आपको सारी की सारी रेगुलेटरी बॉडीज बताई है। आरबीआई किसको मैनेज करता है? बैंक्स को मैनेज करता है, ठीक है। सेबी किसको मैनेज करता है? स्टॉक मार्केट को, मेनली स्टॉक मार्केट को मैनेज करता है। आईआरडीएआई इंश्योरेंस सेक्टर को मैनेज करता है। पीएफआरडीए पेंशन सेक्टर को मैनेज करता है, pension, pension fund regulatory development authority, इसका फुल फॉर्म है pension fund regulatory development authority, ठीक है। और एफएमसी क्या है आपका? फॉरवर्ड मार्केट कमीशन, उसको मैनेज करता है, ठीक है। तो मेन आपको ये चार याद रखने हैं शुरू के, ठीक है। उसके बाद आपका नेशनल हाउसिंग बैंक, ये आपका नेशनल हाउसिंग बैंक किसको मैनेज करता है? ठीक है, नेशनल हाउसिंग बैंक जो है वो आपके हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, जो हाउसिंग के लिए फाइनेंस देती है, हाउसिंग के लिए पैसे देती है, ठीक है, घर खरीदने के लिए पैसे देती है स्पेसिफिकली, ठीक है, तो उनको एनएचबी जो है वो रेगुलेट करता है। अब देखो यहाँ पर दो वर्ड लिखे गए हैं, एक तो रेगुलेटरी बॉडी, ठीक है, एक होती है आपकी क्वासी रेगुलेटरी बॉडी। क्वासी का मतलब क्या होता है, ध्यान से देखना। देखो अब यहाँ पर आरबीआई, देखो अब हमने कल क्या पढ़ा था कि आरबीआई के अंडर जो सब्सिडरी है वो है एनएचबी, यस और नो, हमने कल पढ़ा था। तो RBI directly housing finance companies को रेगुलेट नहीं कर रही है, वो किसके थ्रू रेगुलेट कर रही है? एनएचबी के थ्रू रेगुलेट कर रही है। तो इनके थ्रू, इनको हम क्या बोलते हैं? क्वासी, मतलब एडिशनल रेगुलेटरी अथॉरिटीज, ठीक है। तो कुछ स्पेसिफिक सेक्टर के लिए आरबीआई ने, ठीक है, कुछ स्पेसिफिक रेगुलेटरी अथॉरिटीज खोली हैं, ठीक है, एडिशनल रेगुलेटरी अथॉरिटीज खोली हैं, अगर मैं बोलूं तो उसको हम क्या बोलते हैं? क्वासी रेगुलेटरी अथॉरिटी, ठीक है जी। आई बात समझ में आता। उसके बाद आपका नाबार्ड, ठीक है, नाबार्ड क्या है? National Agriculture Bank for Rural Development, हाँ जी, National Bank for Agriculture and Rural Development, ठीक है, नाबार्ड, ये इसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। सिडबी है आपका Small Industrial Development Bank of India, ठीक है, जो आपके स्मॉल इंडस्ट्रीज है, जो एमएसएमईज है, ठीक है, micro small and medium enterprises है, उनको, उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए कौन सा बैंक का, कौन सी अथॉरिटी काम करती है? Small Industry Development Authority of India.
ठीक है? उसके बाद एक्सपोर्ट इंपोर्ट, हाँ जी, जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट है आपका, उसको कौन मैनेज करता है? Export import bank of India, ठीक है? उसके लिए कौन फाइनेंस देता है? Export import bank of India. और फाइनली जो भी कंपनीज है, ठीक है, बैंक्स के अलावा जितनी भी कंपनीज है इंडिया में, बैंक्स को कौन मैनेज रेगुलेट करता है? आपका आरबीआई रेगुलेट करता है। और बैंक्स के अलावा जितनी भी कंपनी, जैसे टाटा कंपनी हो गई, आपकी रिलायंस होगी, जितनी भी कंपनीज काम कर रही है, चाहे वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो, चाहे वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी हो, उसको कौन मैनेज करता है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स। ठीक है जी, क्लियर है यहाँ तक? चलो, तो आपने मेनली क्या क्या याद रखना है? आरबीआई एक्ट कब पास हुआ था? 1934 में। आपको मैं एयर याद करवा रहा हूँ। बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में पास हुआ था, इसका अमेंडमेंट हुआ है 2020 में, ठीक है। ठीक, उसके बाद जो पीएफडीआरए है, पीएफडीआरए, ठीक है, पीएफडीआरए जो है एक्ट 2013 में आया था, ठीक है। आईआरडीए एक्ट आपका 1999 में आया था, ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये मत याद करो, ठीक। उसके बाद आपका जो सेबी एक्ट है, ठीक है, सेबी एक्ट आपका एक तो 1988 में आ गया था, बट जो मेन एक्ट है वो कब आया था? 1992 में, ठीक है। जो सेबी ने ऑपरेशन अपने 1988 में स्टार्ट कर दी थे, बट जो एक्ट कब आया था? 1992 में आया था, ठीक है जी। उसके बाद आपका जो नेशनल हाउसिंग बोर्ड है, ठीक है, नेशनल हाउसिंग बोर्ड, उसका एक्ट 1987 में आया था, ठीक है। नाबार्ड का 1982 में आया था, एग्जिम का 1981 में आया था, ठीक है, और सिडबी का 1990 में आया था, ठीक है। तो एग्जिम ने अपने ऑपरेशंस कब स्टार्ट किए थे? फर्स्ट जनवरी 1982 को स्टार्ट किए थे, बट एक्ट पहले पास हो गया था। यहां पर भी एक्ट पहले पास हो गया था, ठीक है, 9 जुलाई 1988 को उन्होंने ऑपरेशन स्टार्ट किए थे, ठीक है। आई बात समझ में? मेरे को बताओ सब कुछ क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट है? फटाफट बताइए, कोई डाउट है यहाँ तक? मैंने आपको सारी की सारी रेगुलेटरी बॉडी एक ही बार में करवा दी है, ठीक है। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, what is the emblem of RBI? हाँ जी, जो आरबीआई का एम्बलम है, सबने देखा होगा आरबीआई का जो लोगो है उसमें कौन कौन सी चीजें हैं, ठीक है। पैंथर एंड टाइगर है, पैंथर एंड पाम ट्री है, पाम ट्री एंड टाइगर है, और पाम ट्री एंड लॉयन है। बताइए फटाफट। हाँ जी, पैंथर एंड टाइगर है, पैंथर एंड पाम ट्री है, पाम ट्री एंड टाइगर है, या फिर पाम ट्री एंड लायन है।
तो आपने ये बात याद रखनी है कि जो आरबीआई का लोगो है उसमें एक पेंथर है और एक पाम ट्री है, ठीक है जी। आरबीआई का जो लोगो है उसमें एक पेंथर है और एक पाम ट्री, ठीक है, पैंथर एंड पाम ट्री। चलो उसके बाद Reserve Bank of India started is operation in, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया था उसने अपने ऑपरेशंस कब स्टार्ट किए थे? अच्छा, आरबीआई का एक्ट कब पास हुआ था? पहले एक्ट की बात कीजिए, एक्ट कब पास हुआ था आपका? 1934 में पास हुआ था। बट आरबीआई ने अपने ऑपरेशंस कब स्टार्ट किए थे? एक्ट के बाद ही स्टार्ट किए थे। तो मेरे को बताइए डेट कि कब आरबीआई ने अपने ऑपरेशंस को स्टार्ट किया था। हाँ जी, आंसर बताइए, मैं वेट कर रहा हूं आप लोगों का, सबका आंसर बताइए। हाँ जी, तो आपने याद रखना है कि आरबीआई ने अपने ऑपरेशंस स्टार्ट किए थे अप्रैल 1935 से, ठीक है। आरबीआई एक्ट कब पास, अगर देखो यहाँ पर दो क्वेश्चन बन सकते हैं। आरबीआई का एक्ट कब पास हुआ था? 1934 में पास हुआ था। कब पास हुआ था भाई? 1934 में। बट आरबीआई के ऑपरेशंस मतलब आरबीआई ने काम करना कब से स्टार्ट किया था? अप्रैल 1935 से काम करना स्टार्ट किया था। आई बात सबको समझ में? ठीक है, चलो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी कब फॉर्म हुई थी? जो आपकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी थी वो कब बनी थी? 2015 में बनी थी, 2016 में बनी थी, 2017 में बनी थी कि 2018 में बनी थी? हाँ जी, आपकी जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी थी वो कब बनी थी? 2015 में, 2017 में, 2016 में या फिर 2018 में? तो आपने ये बात याद रखनी है, जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी थी, ठीक है, वो बनी थी आपकी मेनली 2016 में, ठीक है। अब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या करती है? हर दो महीने में बाई मंथली पॉलिसी लेके आती है, हर दो महीने में पॉलिसी लेके आती है जिसमें वो repo rate, reverse repo rate, ठीक है, सीआरआर, ये सारी की सारी चीजें बताती हैं कि कितनी मेंटेन करनी है। अभी रेपो रेट क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है, एसएलआर क्या होता है, ये सब की सब चीजें हम डिस्कस अभी करने वाले हैं, ठीक है। तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का जो मेन जो दो काम है वो है ग्रोथ लाना इकोनॉमी में, इकोनॉमी को बढ़ावा देना और इकोनॉमी में स्टेबिलिटी लेके आना। क्या लेके आना? स्टेबिलिटी, स्थिरता लेके आना, स्थिरता, ठीक है। स्टेबिलिटी कैसे? कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को यह ध्यान रखना है हमेशा कि हमारी इकोनॉमी में कहीं ज्यादा बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन ना हो जाए, मतलब प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ ना जाए और बहुत ज्यादा डिफ्लेशन ना हो जाए, मतलब प्राइसेस बहुत ज्यादा कम ना हो जाए। तो इन्होंने अपना एक टारगेट सेट कर रखा है 4% कि हम इन्फ्लेशन को है नॉर्मली 4% तक ही लेके जाएंगे और प्लस टू और माइनस टू का टॉलरेंस बैंड रखा हुआ है। प्लस टू माइनस टू का मतलब क्या है यहाँ पर? 4% उन्होंने टारगेट रख लिया, ठीक है। अगर ये 4 से 6 भी होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और अगर ये 4 से 2 भी होता है फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर 6 से ऊपर चला गया अगर इन्फ्लेशन छह से ऊपर चला गया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर डिफ्लेशन जो है, डिफ्लेशन मतलब क्या, प्राइस का कम होना दो परसेंट से भी कम हो गया तो यहाँ पर बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। ठीक है जी, क्लियर है यहाँ पर। तो आंसर फ़िलहाल के लिए याद कर लीजिए 2016। ठीक है, तो RBI act empower the same to form a monetary policy committee constituted by central government in September 2016। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको क्या बोला, it is a bi monthly policy. ठीक है, तो मेरे को बताओ साल में कितनी बार मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है वो अपनी पॉलिसी निकालती है? अगर हर दो महीने में एक बार निकाल रही है तो क्या मेरे को बताओ हर साल कितनी बार पॉलिसी आएगी ये फटाफट बताइए। आरबीआई कितनी बार पॉलिसी निकालेगा? हाँ जी, आंसर बताइए फटाफट। आरबीआई जो है वो कितनी बार पॉलिसी निकालेगा, फटाफट बताइए। ठीक है, कितनी बार निकालेगा भाई? सिक्स टाइम्स निकालेगा। ठीक है, अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या क्या है? To maintain price stability by ensuring growth and achieving the inflation target. ठीक है, प्राइस स्टेबिलिटी लाए, ग्रोथ लेके आए और इन्फ्लेशन टारगेट को भी अचीव। इन्फ्लेशन टारगेट कितना है भाई? हाँ जी बताइए फटाफट, इन्फ्लेशन टारगेट कितना है? फोर परसेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया। और और इन्फ्लेशन का टॉलरेंस कितना है? प्लस टू और माइनस टू। ठीक है, प्लस टू और माइनस टू, बस आपने ये बात याद रखनी है। ठीक है, इसमें कितने मेंबर्स होते हैं? छह मेंबर्स होते हैं, जिसमें आपका जो गवर्नर होता है वही इस कमेटी का चेयरपर्सन होता है। ठीक है, डेप्यूटी गवर्नर हो गया, ठीक है, फिर एक ऑफिसर गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट होता है और तीन मेंबर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, नॉमिनेट किए जाते हैं। ठीक है, चलो हाँ जी, उसके बाद ये क्या क्या और करता है? ठीक है, monetary policy committee has a target inflation of four percent with plus one minus two, ठीक है, which is the tolerance band for twenty one twenty six. ठीक है, इसका टॉलरेंस बैंड कितना है? Plus one, plus two and minus two. ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, एक और पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपने याद रखना है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है वो Urjit Patel panel, UPP, Urjit Patel panel के रिकमेंडेशन पे बनी थी। ठीक है, और जो भी गवर्नमेंट के मेंबर होंगे, जैसे कि हमने यहाँ पर पढ़ा कि गवर्नमेंट के जो मेंबर्स हैं, ठीक है, तो गवर्नमेंट के जो मेंबर्स होंगे वो आपके किसके द्वारा सिलेक्ट किए जाएँगे? सर्च कम सिलेक्शन कमेटी के द्वारा। किसके द्वारा? सर्च कम सिलेक्शन कमेटी के द्वारा। ठीक है जी, चलो अगला क्वेश्चन देखिए। Aim of monetary policy is, हाँ जी, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का एम क्या है? ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का एम क्या है? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का एम क्या है? Growth, stability, none of the above की बोथ ए एंड बी।
हाँ जी, तो याद रखना है आपने कि both A and B, growth लाना इकोनॉमी में और स्टेबिलिटी लाना। स्टेबिलिटी कैसे? इन्फ्लेशन को कंट्रोल करके स्थिरता लाना, है ना। स्टेबिलिटी का मतलब सबको पता है, स्थिरता लेके आना। अब मेरे को बताओ, हमने छह क्वेश्चन कर लिए हैं, तो क्या छह क्वेश्चन में ऐसा कोई भी पॉइंट है जो आपको समझ में ना आया हो? बताइए फटाफट। छह क्वेश्चन में ऐसा कोई भी पॉइंट जो है वो आपका समझ में ना आया हो, एक बार प्लीज पूछ लीजिए। मैंने वैसे सब कुछ डिटेल में आपको बताया है, बट फिर भी अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो मेरे को प्लीज बता दी <coughs> बता दीजिए। हाँ जी बताइए। हाँ जी, सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन ये था कि जो इंश्योरेंस सेक्टर है, ठीक है, जैसे बैंकिंग सेक्टर को कौन रेगुलेट करता है? आरबीआई रेगुलेट करता है। वैसे ही जो आपका इंश्योरेंस सेक्टर है, जैसे आप बीमा करवा करवाते हो, सबको पता है ना, बीमा करवाते हो, चाहे गाड़ी का बीमा करवाते हो, ठीक है, चाहे आप you know अपने हेल्थ का बीमा करवाते हो, तो कल को कोई इंश्योरेंस कंपनी बोलते है कि नहीं हमें हमें हम, हम बीमे के पैसे नहीं देंगे, ठीक है, तो अब कोई इंश्योरेंस कंपनी भाग ना जाए इसलिए उसको कौन रेगुलेट करता है? जैसे बैंक हमारे पैसे ना लेके भाग जाए तो उसको कौन रेगुलेट करता है? आपका आरबीआई रेगुलेट करता है। वैसे ही अगर कोई इंश्योरेंस कंपनी जहाँ पर आपने प्रीमियम दे रखा है अपना, है ना, प्रीमियम देते हो, उसके बेसिस पे आपको इंश्योरेंस क्लेम मिलता है, तो उसको कौन रेगुलेट करता है आपका? हाँ जी, उसको कौन रेगुलेट करता है आपका? IRDAI, insurance regulatory development authority of India. हाँ जी, ले सकता है सुखदीप जी, बिल्कुल ले सकता है। वेज एंड मीन्स एडवांसेस हमने पढ़ा था ना, तो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट भी ले सकता है और स्टेट गवर्नमेंट भी ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है जी, चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है? हाँ, the basic regulatory authority for mutual fund and stock market. अभी मैंने स्टार्टिंग में ये बताया था आपको, ठीक है, जब हमने रेगुलेटरी बॉडी वाला जो क्वेश्चन है वो पूरा किया था। तो अब म्यूचुअल फंड और स्टॉक मार्केट को कौन रेगुलेट करता है? स्टॉक मार्केट को कौन रेगुलेट करता है भाई? म्यूचुअल फंड आपने सुना होगा, म्यूचुअल फंड की बहुत एड्स आती हैं, ठीक है। स्टॉक मार्केट है जो आपका, जिसमें शेयर्स में लोग पैसा इन्वेस्ट करते हैं, ठीक, तो उसको कौन रेगुलेट करता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रेगुलेट करती है, आरबीआई रेगुलेट करती है, सेबी रेगुलेट करती है, या फिर स्टॉक एक्सचेंज रेगुलेट करती है?
हाँ जी, ठीक है, तो याद रखना है आपने, यहाँ पर SEBI, security exchange board of India जो है वो रेगुलेट करती है किसको? Mutual funds and stock market को। ठीक है, अगला question, what is the current CRR rate? CRR, current CRR rate क्या है? हाँ जी, करंट सीआरआर का रेट क्या है? सीआरआर क्या होता है? Cash reserve ratio. अब ये कैश रिजर्व रेशियो होता क्या है कि बैंक्स, जो बैंक्स हैं वो अपना कुछ हिस्सा, ठीक है, वो अपना कुछ हिस्सा आरबीआई के पास जमा करवाते हैं। आरबीआई के पास क्या रखते हैं? रिजर्व रखते हैं, ताकि उनको जब जरूरत पड़े इसको वो ले सके। ठीक है जी, आरबीआई के पास कुछ हिस्सा जो है वो जमा किया जाता है, ठीक है, ताकि बैंक जो है जब उसको जरूरत पड़े वो ये ले, ले सके। प्लस इसका जो मेन रीजन है मैं आपको बताता हूँ, ये तो चलो देसी भाषा में बता दिया मैंने आपको कि कुछ ले सके। तो मेन रीजन क्या होता है, देखो बैंक का क्या काम है, लोगों से पैसे लोन लेना और वो पैसे आगे उधार पे देना। अब आप खुद सोचिए कि कल को अगर जितने पैसे बैंक के पास हैं सारे के सारे बैंक ने उधार दे दिए सामने वाले व्यक्ति को, तो कल को अगर आप जिसके पैसे बैंक में डिपॉजिट है अगर वो पैसे लेने गया, ठीक है, तो अगर बैंक ने सारे के सारे पैसे उधार दे दिए सामने वाले बंदे को, तो आपको कोई भी पैसा बैंक नहीं दे पाएगा, because bank के पास कैश ही नहीं बचेगा। तो इसलिए आरबीआई ने क्या बोला कि भाई आपको आपकी कस्टमर की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करनी है, कल को कोई कस्टमर आ गया आपके पास और उसको अगर पैसे चाहिए तो आपने उसको पैसे देने हैं, इसलिए आप रिजर्व मेंटेन करो। सीआरआर क्या आरबीआई के पास मेंटेन होता है, और एक और रिजर्व होता है एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, ठीक है, एसएलआर। एसएलआर जो है बैंक खुद मेंटेन करते हैं अपने पास। देखो सीआरआर और एसएलआर में फर्क क्या है, दोनों बात सेम कर रहे हैं, ठीक है। सीआरआर भी क्या है, कैश रिजर्व रेशियो, बैंक कुछ हिस्सा अपना आरबीआई के पास जमा करके रखता है, और एसएलआर क्या है, बैंक कुछ हिस्सा अपने पास रखता है। तो सीआरआर का क्या रेट है फिलहाल के लिए, सीआरआर का क्या रेट है, थ्री परसेंट है। कितना है, थ्री परसेंट। सीआरआर का क्या रेट है आपका, थ्री परसेंट। सीआरआर कितना रेट है, थ्री, थ्री परसेंट। और एसएलआर स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो का रेट है एटीन परसेंट। कितना है, एटीन परसेंट। क्लियर है यहाँ तक? चलो ठीक है। तो अब जो भी आपको मैंने क्या बताया कि जो आरबीआई का क्या काम है, मेन ग्रोथ एंड स्टेबिलिटी लाना, जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है आरबीआई की, ठीक है, उसका मेन काम क्या है, इकोनॉमी में ग्रोथ लेके आना और स्टेबिलिटी लेके आना। यस और नो, ये हमने पढ़ा। अब ग्रोथ एंड स्टेबिलिटी कैसे लेके आई जाएगी, ये इंस्ट्रूमेंट्स हैं जहाँ से आप इन्फ्लेशन एंड डिफ्लेशन को कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। सीआरआर क्या है, cash reserve ratio three percent.
एसएलआर क्या है? स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो अठारह परसेंट। रेपो रेट क्या है? चार परसेंट। रिवर्स रेपो रेट क्या है? Three point three five percent. ठीक है, बैंक रेट क्या है? Four point two five percent. MSF क्या है? Four point two five percent. अब ये डिस्कस करते हैं कि सीआरआर और एसएलआर सबको समझ में आ गया, सारे के सारे रेट डिस्कस करते हैं हम। हाँ जी, मेरे को बताइए। हाँ जी, चार परसेंट आपका रेपो रेट है, ठीक है जी। सीआरआर आपका तीन परसेंट ही, आप चाहे इंटरनेट में चेक कर लो। हाँ जी, मेरे को बताइए क्या सीआरआर और एसएलआर आप लोगों को समझ में आ गया? क्या सीआरआर और एसएलआर आपको समझ में आ गया सबको? कोई डाउट है सीआरआर और एसएलआर में? रिजर्व तीन परसेंट रखना चाहिए आरबीआई के पास बैंक्स को, और यहाँ पर रिजर्व कितना रखना चाहिए? अट्ठारह परसेंट रखना चाहिए बैंक्स को खुद अपने पास, ठीक है जी। एक होता है आपका रीफाइनेंस फैसिलिटी। रीफाइनेंस फैसिलिटी क्या होता है कि बैंक्स जो है आरबीआई से लोन लेते हैं और उसको फिर आगे रीफाइनेंस करते हैं। रीफाइनेंस मतलब क्या, लोन लेके आगे लोन देते हैं, इसको बोलते हैं हम रीफाइनेंस फैसिलिटी, ठीक है जी। चलो हाँ जी, तो कैश रिजर्व रेशियो कितना है भाई? कैश रिजर्व रेशियो वो रेशियो होता है जो बैंक्स आरबीआई के पास मेंटेन रखते हैं, ठीक है। उनका जो एनडीटीएल होता है, net demand and term liabilities, net demand and term liabilities क्या होता है? सिंपल सी बात अगर मैं बोलूं कि जो लोगों ने बैंक में पैसे डिपॉजिट कर रखे हैं, ठीक है, तो उसका एडिशन करो, उसका तीन परसेंट निकालो और तीन परसेंट आरबीआई के पास जमा कर दो, ठीक है। और ये डेली बेसिस पे कैलकुलेट होता है, क्योंकि देखो आपको पता है कि लोग रोज पैसा डालते हैं, रोज पैसा निकालते हैं। तो जब एंड ऑफ द डे होता है ना, दिन जब खत्म होता है, तो हम देखते हैं, बैंक देखते हैं कि हमारे पास कितना पैसा टोटल डिपॉजिट करवा रखा है लोगों ने, कितनी हमारे ऊपर लाइबिलिटी है, ठीक है, कितनी लाइबिलिटी हमारे ऊपर, उसका तीन परसेंट जो है आरबीआई के पास जमा कर दिया जाता है, ठीक है। चलो, what is the current repo rate? Current repo rate क्या है? हाँ वो करवा रहा हूं, पहले डायरेक्ट कर लो फिर इनडायरेक्ट भी करवा रहा हूं, डोंट वरी, सब करवाएँगे आपको। हाँ जी, what is the current repo rate? अब देखो यहाँ इनडायरेक्ट स्टार्ट हो चुका है। हाँ जी, रेपो रेट क्या है, कितना परसेंट है रेपो रेट? देखो रेपो रेट क्या है, जिस रेट पर जो बैंक्स हैं, बैंक्स हैं जिस रेट पर आरबीआई से लोन लेते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, रेपो रेट। मतलब बेसिकली इंटरेस्ट रेट हो गया, जिस रेट पर बैंक्स आरबीआई से लोन लेते हैं, जिस इंटरेस्ट रेट पर बैंक्स आरबीआई से लोन लेते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, रेपो रेट, ठीक है। और जिस रेट पर बैंक्स अपने सरप्लस मनी, जो पैसा उनके पास एडिशनल पड़ा है, वो आरबीआई के पास डिपॉजिट करवाते हैं और आरबीआई उनको इंटरेस्ट देता है, उसको हम क्या बोलते हैं, रिवर्स रेपो रेट।
ठीक है? रेपो रेट क्या है? बैंक्स ने पैसे लिए उधार, उसके ऊपर बैंक्स इंटरेस्ट देंगे आरबीआई को। यहाँ पर रिवर्स रेपो रेट में क्या होगा? बैंक्स अपना जो अमाउंट है, जो एक्सेस मनी उनके पास पड़ा है, वो आरबीआई का डिपॉजिट करवाएँगे और आरबीआई उनको इंटरेस्ट देगा, वो क्या होगा? रिवर्स रेपो रेट तो हमेशा याद रखना रेपो रेट हमेशा रिवर्स रेपो रेट से ज़्यादा ही होगा बिकॉज़ आप खुद सोचो, अगर मैं नॉर्मल बैंक की बात करूँ, जब आप बैंक में पैसे डिपॉजिट करवाते हो तो बैंक आपको कितना इंटरेस्ट देता है? हाँ जी। बैंक आपको कितना इंटरेस्ट देता है भाई? कम देता है? और जब आप बैंक से लोन लेने जाते हो तो ज़्यादा लेता है आपसे। यस और नो वही सेम केस यहाँ पर है कि बैंक जब आरबीआई से पैसे उधार लेंगे तो बैंक आरबीआई जो है वो ज़्यादा रेट चार्ज करेगा। और अगर बैंक अपना पैसा आरबीआई के पास डिपॉजिट करवा रहे हैं तो आरबीआई उनको कम इंटरेस्ट रेट देगा। तो हमेशा याद रखना कि जो रेपो रेट होगा ना, वो हमेशा बैंक रेट से, सॉरी बैंक रेट बोल रहा हूँ, आपका रिवर्स रेपो रेट से बड़ा होगा। तो फ़िलहाल के लिए जो आपका रेपो रेट है वो आपका फोर परसेंट कितना है जी आपका? फोर परसेंट ठीक है? चलो क्लियर है यहाँ पर? ठीक है? तो रेपो रेट जो जिस जिस रेपो रेट पे बैंक जो है वो लोन लेते हैं नॉर्मली नब्बे दिन का होता है और पंद्रह दिन के छह पीरियड होते हैं। मतलब पंद्रह पंद्रह दिन के लोन लिए जाते हैं, पंद्रह दिन फिर उसको एक्सटेंड करवाया जाता है, फिर उसको एक्सटेंड तो मैक्सिमम नब्बे दिन तक आप एक्सटेंड करवा सकते हो। ठीक है? अगर आप नब्बे दिन के बाद, नब्बे दिन के बाद भी पैसा बैंक को वापस आरबीआई को बैंक, आरबीआई को पैसा जो है बैंक पे वा, वापस नहीं करते, ठीक है? देखो रेपो रेट क्या है? जिस रेट पर बैंक्स आरबीआई से उधार ले रहे हैं और कितने दिन का उधार लेते हैं? नब्बे दिन का उधार लेते हैं। अगर नब्बे दिन तक, नब्बे दिन तक भी आरबीआई को बैंक्स पैसा नहीं देते, फिर कौन सा रेट लगना स्टार्ट हो जाता है? बैंक रेट। कौन सा रेट लगना स्टार्ट हो जाता है? बैंक रेट। ठीक है जी? ठीक है, कौन सा रेट लगना स्टार्ट हो जाता है? बैंक रेट। चलो बैंक रेट के बारे में डिस्कस करते हैं। अब रिवर्स रेपो रेट कितना है? 3.35 परसेंट है। और ये हमेशा 0.5 परसेंट रहेगा लोअर कम से कम 0.5 परसेंट लोअर रहेगा किसके? रेपो रेट के, हमेशा। ठीक है, चलो क्लियर है मेरे को बताओ। यहाँ पर बस ये बात लिखी है कि हमेशा minimum difference, minimum gap between repo rate and reverse repo rate, इन दोनों के बीच में कम से कम मिनिमम 0.5 परसेंट का डिफरेंस तो रहेगा ही रहेगा। बस ये बात बोली है, ठीक है। बाकी सब आप, हाँ जी मेरे को बताओ, यहाँ तक सब कुछ समझ में आ गया आपको? हाँ जी बताइए फटाफट।
अच्छा। किसने चेक किया है भाई? अच्छा बताओ भाई आरबीआई की साइड से एक बार चेक करके बताओ, आपका रेपो रेट कितना है? हाँ जी, राजेंद्र जी बताइए, रेपो रेट कितना है आपका? रेपो रेट कितना है? आरबीआई की साइड से चेक करो। आरबीआई की साइड से एक बार चेक कीजिए प्लीज़, रेपो रेट कितना है? क्या रिपीट करना है भाई? हाँ जी, क्या रिपीट करना है बताइए फटाफट। रिपीट क्या करना है ये बताओ। सबको दिख गया फोर परसेंट है। रिवर्स रेपो रेट कितना है? एक बार प्लीज़ बता दो। रिवर्स रेपो रेट कितना है? आरबीआई की साइड से चेक करके बता दीजिए प्लीज़। रिवर्स रेपो रेट कितना है? Three point three point three five percent है कि नहीं है? ठीक है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? देखो, जैसे आप बैंक में पैसे डिपॉजिट करवाते हो तो आपको बैंक इंटरेस्ट देता है ना, वैसे ही जब बैंक्स आरबीआई के पास अपना पैसा जमा करवाते हैं, ठीक है, तो आरबीआई उनको एक रेट इंटरेस्ट ब्याज देता है, तो उसको हम रिवर्स रेपो रेट बोलते हैं। देखो, बैंक अगर आरबीआई से पैसे ले रहे हैं एज अ लोन तो कौन सा रेट लगता है? रेपो रेट लगता है। अगर बैंक पैसे डिपॉजिट करवा रहे हैं आरबीआई के पास तो उनको रिवर्स रेपो रेट पे पैसे मिलते हैं, बस सिंपल सी बात है। Three point three five percent, चलो ठीक है। उसके बाद स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो चेक करो भाई सारे के सारे। एलएएफ छोड़ दो आप, एलएएफ वैसे होता है लिक्विड एडजस्टमेंट फैसिलिटी होता है, वो छोड़ दो आप, वो आपका थोड़ा डेंजरस टर्म है, ठीक है। मेरे को बताइए फटाफट। हाँ जी, एसएलआर कितना है? स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो चेक करके बताओ। अरे मैं सारे चेक करवा रहा हूँ, सारे चेक करा रहा हूँ, मैं सारे के सारे चेक करवा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि हर दो महीने में पॉलिसी आती रहती है आरबीआई की, ठीक है, तो ये चेंज होता रहता है। अठारह परसेंट दिख गया सबको? सब आरबीआई की साइड से चेक करो भाई, यहाँ यहाँ पर जो मैंने पढ़ा है वहाँ से मत चेक करो, बिकॉज़ ये चेंज होता रहता है। मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, चेंज होता रहता है, एक बार चेक कर लो सारे के सारे रेट। एसएलआर कितना है भाई? ठीक है, ठीक है। उसके बाद सीआरआर चेक कर लो, सीआरआर कितना आ रहा है आरबीआई की साइड पर? हाँ जी, सीआरआर कितना आ रहा है आरबीआई की साइड पर? हाँ जी, आरबीआई की साइड पर सीआरआर कितना आ रहा है? सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो कितना आ रहा है?
हाँ जी तो सीआरआर आपका चार परसेंट आ रहा है, ठीक है ना? सीआरआर आपका चार परसेंट आ रहा है, राइट? ठीक है, चलो तो अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सीआरआर एक बार आप देख लेना, आई थिंक फोर परसेंट आ रहा है, यहाँ पर मैंने थ्री परसेंट आपको बताया है, ठीक है, तो आई थिंक वो चेंज हो गया होगा तो फोर परसेंट होगा, ठीक है, एक बार चेक कर लेना आप, ठीक है। चलो अब अगला क्वेश्चन है, what is the current bank rate. Bank rate क्या होता है? अगर बैंक नब्बे दिन में आरबीआई को पैसा नहीं देता तो आरबीआई उनसे ज्यादा इंटरेस्ट करना, चार्ज करना स्टार्ट कर देता है। जैसे देखो रेपो रेट कितना था आपका, फोर परसेंट था, तो अब आरबीआई ये बोलता है कि भाई तुमने मेरे से ज्यादा दिन के लिए पैसे ले लिए, तुमने बोला था कि मैं नब्बे दिन में पैसे वापस लौटा दूँगा, बैंक को बोल रहा है, ठीक है। आरबीआई मान लो एसबीआई बैंक, एसबीआई बैंक ने आरबीआई से पैसे उधार ले लिए, एसबीआई बैंक ने ये बोला था कि मैं नब्बे दिन में पैसा पे कर दूँगा बिकॉज उसने रेपो रेट पे लिया था। रेपो रेट पे जब भी बैंक उधार लेंगे तो कितना परसेंट लगेगा, चार परसेंट लगेगा, यस और नो, फिलहाल के लिए, बाद में चेंज भी हो सकता है। बट अगर ये नब्बे दिन से ऊपर के लिए बात चली गई तो बैंक जो आरबीआई जो है वो बैंक्स के ऊपर पेनल्टी लगा देते हैं in form of bank rate, ठीक है, आई बात समझ में। तो नब्बे दिन से ऊपर जब भी आरबीआई से बैंक पैसे उधार पे लेते हैं तो उनको उसके ऊपर कौन सा रेट लगता है, बैंक रेट लगता है। तो वो कितना है आपका, four point two five percent है फिलहाल के लिए, ठीक है, कितना है, four point two five percent. तो हमेशा याद रखना कि जो आपका बैंक रेट है वो आपके रेपो रेट से हमेशा ज्यादा ही होगा, ठीक है, बैंक रेट हमेशा ज्यादा ही होगा बिकॉज रेपो रेट जो नॉर्मल इंटरेस्ट रेट है और यहाँ पर जो बैंक रेट है normal interest rate plus penalty है, ठीक है जी, क्लियर है, चलो ठीक है। देखो और अगर एक रात के लिए, ठीक है, एक रात के लिए ओवरनाइट फैसिलिटी ली जा रही है इमरजेंसी के केस में, इमरजेंसी के केस में अगर बैंक्स आरबीआई से लोन ले रहे हैं, ठीक है, एक रात के लिए इमरजेंसी सिचुएशन में लोन ले रहे हैं, ठीक है, तो वो उसको हम क्या बोलते हैं, margin standard facility, marginal standing facility बोलते हैं, ठीक है। अगर एक रात के लिए जो बैंक्स हैं वो आरबीआई से लोन ले रहे हैं, ठीक है, एक रात की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ओवरनाइट सिचुएशन के लिए अगर आरबीआई से पैसे उधार लिए जा रहे हैं बाय बैंक्स तो उसको हम क्या बोलते हैं, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। उसका रेट भी कितना है, four point two five percent है। जो बैंक रेट होता है नॉर्मली इसके बराबर ही होता है, ठीक है, मैक्सिमम अमाउंट आप कितना ले सकते हो? वन करोड़ ले सकते हो। Minimum amount, sorry minimum amount आप कितना ले सकते हो? वन करोड़ ले सकते हो। और मैक्सिमम कितना ले सकते हो? Two percent of net demand and term liabilities. ठीक है, अब ये मार्जिन स्टैंडर्ड फैसिलिटी को इंट्रोड्यूस किसने किया था? जी महालिंगम जी महालिंगम कमेटी ने किया था। ठीक है, जी महालिंगम कमेटी। ठीक है, उसके बाद आरआरबी जो आपके रीजनल रूरल बैंक्स हैं और जो आपके कोऑपरेटिव बैंक्स हैं वो इसके लिए एलिजिबल नहीं होते। ठीक है, कोऑपरेटिव बैंक, देखो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि क्या एमएसएफ के लिए आरआरबीज या फिर कोऑपरेटिव बैंक एलिजिबल होते हैं, तो आपने साफ साफ मना कर देना। ठीक है, साफ साफ वहाँ पर नो कर देना कि आरबीआई, आरआरबीज और कोऑपरेटिव बैंक्स एमएसएफ की फैसिलिटी को अवेल नहीं कर सकते, एमएसएफ की फैसिलिटी नहीं ले सकते। मेरे को बताइए फटाफट, क्या आपको एमएसएफ का मतलब समझ में आ गया? एमएसएफ का मतलब समझ में आ गया? ठीक है, चलो देखो, अब सबसे पहले आपने ये बात याद रखनी है कि आपको क्या क्या याद होना चाहिए। आपको कैश रिजर्व रेशियो याद होना चाहिए कितना है, ठीक है, एसएलआर याद होना चाहिए, बैंक रेट याद होना चाहिए, रेपो रेट याद होना चाहिए, रिवर्स रेपो रेट याद होना चाहिए और एमएसएफ याद होना चाहिए। ठीक है, तो मेरे को बताओ इन सारी की सारी टर्म्स में कोई भी प्रॉब्लम है आपको? सीआरआर जिसको समझ नहीं आया, एसएलआर जिसको समझ में नहीं आया, ठीक है, बैंक रेट किसको समझ में नहीं आया, reverse repo rate, repo rate और एमएसएफ, ये टर्म किसको समझ में नहीं आई सारी की सारी, एक बार प्लीज बता दीजिए। हाँ जी, ये सारी की सारी टर्म्स जो है मैंने आपको बता दी हैं, तो एक बार प्लीज बता दीजिए किस किस को ये टर्म समझ में नहीं आई। ठीक है, सीआरआर जो रिजर्व बैंक अपना आरबीआई के पास रखते हैं, एसएलआर जो बैंक्स रिजर्व अपने पास रखते हैं, ठीक है, रेपो रेट जिस रेट पे, जिस ब्याज पे बैंक्स आरबीआई से लोन लेते हैं, ठीक है, रिवर्स रेपो रेट जिस ब्याज पर बैंक्स अपने पैसे आरबीआई के पास रखते हैं, ठीक है, उसके बाद रिवर्स रेपो रेट जो है नब्बे दिन तक काम करता है, नब्बे दिन के बाद क्या हो गया आपका बैंक रेट करना स्टार्ट हो जाता है, और अगर आप एक रात के लिए बैंक जो है एक रात के लिए आरबीआई से लोन ले रहे हैं तो एमएसएफ का रेट एप्लीकेबल होता है। ठीक है जी, क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट है किसी को? चलो अगला क्वेश्चन है, what are the restricted transactions of RBI? RBI के रेस्ट्रिक्ट की आरबीआई कौन कौन से ट्रांजैक्शन नहीं कर सकता? रिवर्स रेपो रेट आपका 3.35% है रेनू बालाजी, 3.35%।
रिवर्स रेपो रेट आपका 3.35% है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं कौन-कौन से ट्रांजैक्शंस, ठीक है, आरबीआई नहीं कर सकता। What are the restricted transactions of RBI, ठीक है। सबसे पहला, RBI can not purchase the share of any industries undertaking, it can not provide direct monetary और financial assistance to commercial undertaking, या RBI does not authority to give loans on the security property of shares, या ऑल ऑफ द अबव। याद रखना आपने कि आरबीआई, ठीक है, किसी भी इंडस्ट्रीज के शेयर नहीं, किसी भी कंपनी के शेयर बाय नहीं कर सकता, ठीक है। उसके बाद किसी को भी डायरेक्ट मॉनेटरी असिस्टेंस नहीं दे सकता। अब देखो, आप मेरे को बताओ, आप में से क्या किसी का भी अकाउंट आरबीआई में है या फिर नॉर्मल बैंक्स में है? आप लोगों में से क्या किसी का भी अकाउंट आरबीआई में है या फिर आपका बैंक्स में है? फटाफट बताओ। पहला तो ये है कि भाई आरबीआई किसी भी कंपनी के शेयर्स बाय नहीं कर सकता, ठीक है। दूसरा, आरबीआई डायरेक्टली जो है वो किसी को मॉनेटरी असिस्टेंस प्रोवाइड नहीं करेगा, वो किसके थ्रू करेगा? बैंक के थ्रू ही करेगा, डायरेक्टली किसी को नहीं करेगा, ठीक है। बैंक सिर्फ जो आरबीआई है वो गवर्नमेंट या तो वो, वो जो बैंक्स हैं उनको असिस्टेंस प्रोवाइड कर सकता है, बाकी किसी को भी इंडिविजुअल को या फिर इंडस्ट्रीज को, कमर्शियल अंडरटेकिंग्स को असिस्टेंस प्रोवाइड नहीं करेगा, ठीक है। उसके बाद RBI does not have authority to give loans on the security property of shares, ठीक है। तो किसी को भी लोन नहीं दे सकता वो on the basis of property of shares. तो आंसर क्या होगा आपका? ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। चलो विच बैंक्स, चलो ये आपका आरबीआई वाला टॉपिक सारा का सारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी हमने कर ली अच्छे से, और आरबीआई का इंट्रोडक्शन कर लिया, आरबीआई के फंक्शंस कर लिए, आरबीआई की हिस्ट्री भी कर ली। तो मेरे को बताओ क्या सबको क्लियर है आरबीआई के बारे में सब कुछ? तो आरबीआई में मेरे हिसाब से इससे ज्यादा क्वेश्चन तो कोई भी नहीं बनेगा। हाँ जी, मेरे को बताइए क्या आरबीआई का आपको सब कुछ क्लियर है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का सब कुछ क्लियर है? हाँ जी, तो which banks were open by East India Company? आपको पता है हमारे भारत में अठारह सौ सत्तावन से पहले, ठीक है, जब अठारह सौ सत्तावन में सैनिक विद्रोह हुआ था, उससे पहले कौन चलाता था हमारा देश को? ईस्ट इंडिया कंपनी चलाती थी, ठीक है। उसके बाद ब्रिटिश सरकार के पास जो है सारा का सारा दरमदार आ गया था। तो उस टाइम ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने ऑपरेशंस, अपना बिजनेस करने के लिए कौन-कौन से बैंक खोले थे? Bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास। तो ये तीनों के तीनों जो है सारे के सारे अकाउंट जो है बैंक इन्होंने खोले थे।
ठीक है, तो अब यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो ऐसे भी बन सकता है कि बैंक ऑफ बंगाल कब बना था? 1806 में बना था। ठीक है, बैंक ऑफ बॉम्बे कब बना था? 1840 में बना था। ठीक है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र मद्रास कब बना था? 1843 में बना था। ठीक है, तो आप ईयर याद कर लो यहाँ पर। ठीक है, नाम और ईयर याद कर लो। ठीक है जी, चलो, तो during the British rule in India the East India Company had established three banks, Bank of Bengal, Bank of Bombay and Bank of Madras. ठीक है, और इन सबको प्रेसिडेंशियल बैंक के नाम से बुलाता था। क्या बोलता था? प्रेसिडेंशियल बैंक। ठीक है, उसके बाद 1921 में इन तीनों बैंक्स को मर्ज कर दिया गया, इन तीनों बैंक्स को इकट्ठा कर दिया गया और एक नाम दिया गया इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। क्या दिया गया? Imperial bank of India. अब इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया आज किस नाम से जाना जाता है, बताइए फटाफट। Imperial of bank of India आज भी हमारे भारत में चल रहा है, ठीक है, हमारे इंडिया में काम कर रहा है, कार्यरत है। ठीक है, तो आज अगर मैं बात करूँ, आज इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया किस नाम से जाना जाता है, फटाफट बताइए। ठीक है, चलो, the Imperial Bank of India after nationalisation was given the name of, जब इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का 1955 में नेशनलाइजेशन हुआ, क्या हुआ? राष्ट्रीयकरण हुआ। राष्ट्रीयकरण हुआ कब? 1955 में। तो इस बैंक का क्या नाम दिया गया? Reserve Bank of India, Bank of India, State Bank of India या इंडियन बैंक? हाँ जी, बताइए फटाफट। हाँ जी, तो क्या दिया गया? एस बी आई। ठीक है, तो आंसर क्या होगा आपका? C, that is State Bank of India. ठीक है, चलो, the Imperial Bank of India was later nationalised in 1955 and named the State Bank of India, which is currently the largest public sector bank. ठीक है, आपको पता है लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक कौन सा है आपका? एसबीआई है। ठीक है, लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक कौन सा है आपका? एसबीआई। और अगर मैं पूछूँ लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक कौन सा है, कोई आंसर देना चाहेगा यहाँ पर? लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक कौन सा है भाई? हाँ जी, लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक कौन सा है? हाँ जी, लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक कौन सा है बताइए फटाफट। अरे भाई क्वेश्चन करवा तो रहा हूँ, एक एक क्वेश्चन में चार चार पांच पांच क्वेश्चन करवा रहा हूँ सैंडी जी। एचडीएफसी, ठीक है जी, एचडीएफसी। चलो, the Imperial Bank of India was nationalised and retrenched as State Bank of India in the year. हाँ जी, ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है। हाँ जी, किस साल में आपका इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया नेशनलाइज हुआ, ठीक है, और एसबीआई बना, ठीक है। तो ये याद रखना है आपने उस साल 1955, ठीक है, 1955 आपने याद रखना है साल। तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, ठीक है। चलो, the largest public sector bank in India is, ठीक है, इंडिया का लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक कौन सा है? Central bank, SBI, Punjab national bank, Indian overseas bank. तो ये भी हमने डिस्कस कर लिया, एसबीआई बैंक है, ठीक है जी, ये भी हमने डिस्कस कर लिया, आपका एसबीआई बैंक है। चलो जी, हाँ जी, हम्म, हाँ जी, तो अब यहाँ पर आज, आज के लिए हम इतना ही करते हैं, ठीक है। तो हमने 15 क्वेश्चन कर लिए। अब कल हम क्या करेंगे, जो बैंकिंग सिस्टम है और उसकी जो हिस्ट्री है, ठीक है, इंडिपेंडेंट मतलब 2016 तक जितनी भी हिस्ट्री है वो हम सारी की सारी कर लेंगे कल के क्वेश्चंस में, ठीक है। फिर परसों के क्वेश्चंस में हम लोग क्या करेंगे, जो बैंकिंग के टर्म्स वगैरह है वो कर लेंगे, ठीक है। फ्राइडे के सेशन में हम लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट वगैरह कर लेंगे, ठीक है जी। क्लियर है यहाँ तक? मेरे को बताइए क्या सारे के सारे क्वेश्चंस जो आप हमने किए आज, कोई किसी को कोई डाउट है? तो कल से हम स्टार्ट करते हैं, कल हम सारा का सारा हिस्ट्री वगैरह खत्म कर लेंगे बैंकिंग सिस्टम का। आरबीआई आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो ये प्लान जो मैंने आपको बता दिया उसी हिसाब से हम लोग चलेंगे, ठीक है जी। चलो एक बार थम्स अप कर दो जी अगर आपको आज का सेशन पसंद आया तो। और मैं सॉरी बोलना चाहूंगा कि थोड़ा डिले हो गया, नेट का इशू आ रहा था, ठीक है। टाइमिंग्स या तो रात को साढ़े नौ रहेंगी या तो सुबह आठ बजे रहेंगी, दोनों में से एक टाइमिंग रहेगी, ठीक है जी। चलो सबको एक बार प्लीज मेरे को थम्स अप दे दीजिए अगर आपको आज का लेक्चर पसंद आया तो। या तो देखो मैं बोल तो रहा हूँ टाइमिंग या तो आठ बजे रहेगी या तो साढ़े नौ बजे रहेगी, रात को साढ़े नौ बजे या तो सुबह आठ बजे, दोनों में से एक टाइमिंग रहेगी, ठीक है। चलो thank you so much today session, है ना, कल मिलते हैं अब आपसे।